नमस्कार दोस्तों, आज आ, हम बात करते हैं एक ऐसे Cancer की जो नॉर्मली हम लोग कभी सोचते नहीं है, सुनते नहीं है, लेकिन वो काफी आम होते जा रहा है। वो है फूड पाइप या इसोफेगस का Cancer. ये इसी भी वजह से है क्योंकि ये मंथ जो है, ये मंथ होता है Esophageal Cancer मंथ, और इसीलिए हमने सोचा कि आज हम वीडियो में बात करते हैं Esophageal Cancer की। अब ये इसोफेगस होता क्या है? इसोफेगस होती है वो ट्यूब जो आपके मुंह से खाने को लेके जाती है आपके स्टमक की तरफ। So it is a connecting tube, which is, it is not just a simple tube like a PVC tube या plastic tube, but it is a very active tube. इसमें मसल होते हैं, इसके अंदर की लाइनिंग जो होती है वो एक स्पेशल टाइप की होती है, इसमें वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, वो फूड को पुश कर सकता है, और खास करके वो बड़ा हो सकता है और छोटा भी हो सकता है। So it is flexible, it is it is it is muscular and it it really helps to keep your to आप जो ठूसते हैं वो सब ठूसना ठूसा हुआ सब जो कुछ खाना है वो नीचे जाने की जिम्मेवारी ये इसोफेगस की रहती है। और because ये जिम्मेवारी इसोफेगस की ऐसी रहती है तो बहुत बार हम उस पे जाने अनजाने में बहुत अन्याय करते हैं। सो जरा सोचिए कि आज आपने क्या-क्या खाया। आपने आज तले हुए समोसे खाए, आज आपने बहुत तीखा मिर्ची वाला खाना खाया, आज आपने कभी आ, कभी एकदम गर्म चाय पी ली, तो क्या होता है, तो इस सब से अपने जो अन्न नलिका रहती है, जो फूड पाइप रहता है, उसके ऊपर भयंकर इंसल्ट्स होते हैं। और लेकिन वो चुपचाप सहता रहता है, सहता रहता है, और एक समय आता है कि जब वो पुकारता है कि अब बस, अभी मैं जंग करूंगा, अभी मैं रेबेल करूंगा, और तभी सब प्रॉब्लम चालू होते हैं। और उसी में से एक प्रॉब्लम होता है <clears throat> Cancer ऑफ द इसोफेगस और फूड पाइप का Cancer. ये फूड पाइप का Cancer कहाँ होता है? तो ये फूड पाइप का Cancer इसोफेगस में कहीं भी हो सकता है। इट इज रफली twenty five to thirty centimetre tube and it can happen anywhere from the top to the bottom of the food pipe. अभी आगे क्या किया जाता है, तो इसमें इसकी मेन वजह क्या होती है? Esophageal Cancer की वजह होती है, जैसे मैंने कहा कि anything that deals with food, obviously उसकी मेन वजह आपके खाने के तौर तरीके यही हो सकती है, बराबर है कि नहीं? तो अगर कोई बहुत तीखा खाना खाता है और उसको रिपीटेड हार्टबर्न होता है, जिसको हम लोग रिफ्लक्स इसोफेजाइटिस बोलते हैं, जैसे आपने बहुत ठूस लिया और रात को आपको खट्टे डकार आते रहे, तो ये खट्टे डकार क्या होते हैं कि ये आपके जो फूड पाइप की लाइनिंग है उसको जलाते रहते हैं। Remember the pH of the stomach is very very acidic. ये उसमें काफी सारा एसिड होता है जो आपके डाइजेशन को मदद करता है, लेकिन ये एसिड जब फूड पाइप पे आता है, नॉर्मली ऊपर वाले ने इतनी मस्त सिस्टम बनाई है कि वहां पे एक वाल्व होती है जो वाल्व ये सबको प्रिवेंट करती है, लेकिन अगर वो आ, आ, लोगों लोगों ने उसको उसके ऊपर बहुत सारी जाति की तो वो वाल्व खुल जाती है और वो एसिड पूरा का पूरा पीछे आ जाता है और वो पीछे आने के वजह से रिफ्लक्स होता है। ये रिफ्लक्स अगर बार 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 होते रहा तो उसकी अंदर की जो चमड़ी रहती है, जिसको लाइनिंग रहती है, उस लाइनिंग में बदलाव आ जाते हैं और उसका नतीजा अल्टीमेटली Cancer में उसका बदलाव होता है। तो दिस एसिडिटी को एकदम आम मत समझिए। अगर किसी को रिपीटेड एसिडिटी हो, अगर बार बार खट्टे डकार हो, अगर रात को सोते समय एकदम से एसिड ऊपर आता हो और पूरा जल एकदम डर के उठना पड़ता हो, तो ये सब चीजें अगर होती हैं तो जरूर किसी डॉक्टर की सलाह लीजिए, जरूर उसको उसके ऊपर ध्यान दीजिए, because reflux oesophagitis in the long run can be a symptom of gastroesophageal reflux disease, GERD, GERD जिसको कहते हैं, and that is a precursor of cancer. दूसरी जाति होती है कि जब कोई नशा करता है, खास करके भारतीय उपखंड में जो गुटखा खाने की जो लत लग गई है बहुत जनों को, उस गुटखा के वजह से, उस तंबाकू के वजह से जब वो तंबाकू अंदर जाता है तो वो लाइनिंग को जला देता है। स्मोकिंग कोई करता है तो वो स्मोकिंग भी उस लाइनिंग को पूरी तरह से मिटा देता है और उसके वजह से भी उसमें बदलाव आ जाते हैं और वो बदलाव Cancer में परिवर्तित होते हैं। तीसरा चीज क्या होता है कि और भी कोई जैसे जेनेटिक कोई symptoms है जिसको एक रेयर सिंड्रोम होता है जिसको प्लमर विंसन सिंड्रोम कहते हैं, उसमें रिंग्स होते हैं फूड पाइप में, ये रिंग्स कभी-कभी उसके बाद Cancer होने की संभावना होती है। ये सब रेयर चीजें हैं, लेकिन अगर कोई आम आदमी को सोचना चाहिए तो उसको दो चीजों के बारे में सोचना चाहिए। One is reflux acid oesophagitis which is basically a type of acidity, और दूसरा उसको अपने एडिक्शंस के बारे में सोचना चाहिए। ये दो चीज, smoking, alcohol, tobacco and eating of a lot of heavy stuff at the wrong times, poor sleep leading to acidity, repeated acidity is all causing going to give rise to an increased incidence of esophageal cancer. और इंसिडेंस कितना होता है, अगर भारत की मान ले तो भारत में it is रफली 6.5 per 1 lakh population in males and 4.2 in females.
But remember, though it looks very very small number, but we are a nation of 140 crore. That is why it is almost 50,000, 47,000 new cases every year. और उसके बाद उसमें से almost 42,000 deaths it can cause every year. So it is a very very lethal disease. और क्यों ये लीथल होता है ये भी समझ लीजिए, क्योंकि बहुत बार इसकी ट्रीटमेंट डिले हो जाती है। और क्यों डिले होती है? वही रीजन है कि बहुत लोगों को लगता है कि ये एसिडिटी है, इसको सीरियसली क्यों ले, हम लोग इसी इसको ऐसे ही ट्रीटमेंट कर लेंगे, कुछ एंटी एंटासिड ले लेते हैं, कोई जेलुसिल ले लेता है, कोई बोलता है नींबू पानी ले लो, कोई बोलता है छाछ पी लो, कोई बोलता है ठंडा दूध पी लो, तो इसमें बहुत वक्त निकल जाता है और ये वक्त निकलने के वजह से वो बीमारी बढ़ती जाती है और अल्टीमेटली जब पूरी की पूरी अन्न नलिका बंद हो जाती है ट्यूमर से तो लोग आते हैं। So if anybody has this symptom that खाते समय कुछ अटकने का अटक आ, आ, कुछ अटकता है ऐसा लग रहा है, पानी सॉलिड खाना नहीं जा रहा है, थोड़े टाइम के बाद उल्टी हो रही है, धीरे धीरे वो सॉलिड खाने का रूपांतर और पतले खाने में होता है, पतले खाने का लिक्विड्स में होता है, तो ये प्रोग्रेसिव डिस्फेजिया यानी खाने में तकलीफ अगर ये प्रोग्रेसिवली होती है तो उसमें हमको डॉक्टर की डॉक्टर की सलाह लेनी जरूरी है, डॉक्टर को मिलना जरूरी है। दूसरा चीज क्या होता है कि बैक में पेन होने लगता है। जैसे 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 ये ट्यूमर बढ़ते जाता है तो बैक एक होने लगता है। अगर क्रॉनिक बैक एक स्पेशली ऊपर के बैक में हो तो उसमें और खाने की तकलीफ भी हो तो उसमें हमको इस बीमारी का संशय जरूर आता है। जैसे जैसे और बढ़ता है तो ये फैलता है, सांस के नली में जाता है, लंग्स में जाता है, ब्रेन में जाता है, बोन्स में जाता है, तो फिर उस समय बहुत लेट हो चुका होता है। तो फूड पाइप का Cancer ये बहुत एग्रेसिव Cancer है, ये एक बार सेट हो जाता है तो बहुत जल्दी जल्दी ये बढ़ते जाता है। It's a very fast growing tumour and hence it has to be detected early, treated early, and its early symptoms should not be ignored at all. अभी इसका diagnosis कैसे होता है? तो diagnosis बेसिकली एंडोस्कोपी से होता है। बहुत सारे मेरे पेशेंट्स हैं जो बोलते हैं कि एंडोस्कोपी हम नहीं करेंगे because उसमें तकलीफ होती है। मैं मानता हूं कि ये थोड़ा सा तकलीफ दे प्रोसीजर है, आपके मुंह में नली डाली जाती है और नली डाल के एक छोटा पीस निकाला जाता है, लेकिन अगर अपने को एक एक्यूरेट diagnosis चाहिए तो ये प्रोसीजर करना बहुत जरूरी है, उसके बिना अपने को अच्छा diagnosis नहीं मिलेगा। और उसके बाद में एक पेट स्कैन नाम की टेस्ट की जाती है, सीटी स्कैन या पेट स्कैन किया जाता है। पेट स्कैन ये पूरे शरीर का स्कैन है और उसमें हमको ये पता चलता है कि और किसी अवयव में और किसी ऑर्गन में ये फैला हुआ है कि नहीं, फेफड़े में गया है क्या, हड्डियों में गया है क्या, ब्रेन में गया है क्या, ये सब चीजें हमको इस स्कैन से मालूम हो जाती है। अभी अगर एक बार हमको ये पता चला कि ये ऐसे स्टेज पे है कि जिसमें हमको ट्रीटमेंट करना, उसको क्योर करने की पॉसिबिलिटी है, तो हम लोग क्या करते हैं? तो इसकी ट्रीटमेंट पहले होती है कीमोथेरेपी और रेडिएशन से। इसको कीमोथेरेपी और रेडिएशन के बारे में हम लोग पहले भी वीडियोस में बात कर बोल चुके हैं। तो अगर आपको लगे कि कब इसके बारे में आपको और मालूमात चाहिए तो just go into our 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 YouTube channel, उसमें आपको जरूर बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे जिसमें हम कीमोथेरेपी के बारे में बात कर रहे हैं, हम रेडिएशन के बारे में बात कर रहे हैं, तो उससे आपको उसके बारे में जानकारी जरूर मिलेगी। We will also give you the link uh, for those videos in the uh, in the in the description below. अभी दूसरी चीज होती है कि कीमोथेरेपी और रेडिएशन पहले दिया जाता है। क्यों दिया जाता है? क्योंकि वो गांठ छोटी हो, उसके आजू बाजू के सेल्स मर जाएं, ताकि we get a very sterilised field for operating, और इसमें से बीमारी पूरी तरह से ठीक होने के चांसेस बहुत अच्छे रहते हैं। और इसीलिए हमको ये आ, ये प्रोटोकॉल हम लोग यूजुअली फॉलो करते हैं, unless the disease is very very early, बहुत अर्ली होगा तो ही हम लोग डायरेक्टली सर्जरी करते हैं। जो नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस में यानी सेकेंड या थर्ड स्टेज में जब बीमारी आती है तो पहले कीमोथेरेपी और रेडिएशन दिया जाता है, उसको छोटा किया जाता है और उसके बाद में उसकी सर्जरी की जाती है। सर्जरी uh, में क्या बदलाव आए हैं? तो सर्जरी में बहुत सारे बदलाव आए हैं। पहले तो सर्जरी के लिए पूरी की पूरी छाती ओपन करनी पड़ती थी और उसके बाद में रिकवरी में थोड़ी दिक्कत होती थी। तो आजकल ये रोबोटिक सर्जरी से की जाती है, मिनिमल एक्सेस यानी थोरैकोस्कोपी से की जाती है, जिसमें छोटे तीन चार होल्स किए जाते हैं और जिससे हम लोग वो बीमारी को निकालते हैं बिना अब रिब्स तोड़े, बिना छाती को ओपन किए। तो इससे रिकवरी काफ़ी फास्ट होती है। और ख़ास करके जो जिन लोगों को लंग्स में, because usually बहुत सारे ये पेशेंट स्मोकर्स रहते हैं तो उनके लंग्स बहुत वीक रहते हैं, तो ऐसे पेशेंट्स में थोरैकोस्कोपिक या रोबोटिक सर्जरी काफ़ी फायदेमंद रहती है। दूसरा होता है कि पेट का, पेट से भी ये ऑपरेशन किया जाता है और फाइनली वो पूरी पूरी फूड पाइप को निकाल के पेट की हम ट्यूब बनाते हैं और ट्यूब बना के गले में लगा देते हैं। बहुत बार नीचे पेट की तरफ भी हम लोग लगा सकते हैं। तो जैसी बीमारी वैसी उसकी ट्रीटमेंट का एक्सटेंट रहता है। इसके बाद उसकी रिहेबिलिटेशन होती है, क्योंकि इतना बड़ा ऑपरेशन के बाद अपने को उसकी पूर्व तैयारी और उसकी उत्तर तैयारी में बहुत टाइम लगता है, तो उसमें अपने को फिजियोथेरेपी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ऑपरेशन के पहले जब कीमोथेरेपी रेडिएशन चालू हो तो हम एक्सरसाइजेस देते हैं, फिजियोथेरेपी देते हैं लंग्स के लिए, ताकि वो लंग्स स्ट्रांग हो, वो बॉडी स्ट्रांग हो, पे, पेशेंट वो ऑपरेशन बेयर कर सके, तो इसीलिए वो किया जाता है। न्यूट्रिशन पे खास ख्याल ध्यान दिया जाता है, क्योंकि जब खाना नहीं जा रहा है तो न्यूट्रिशन बहुत सारे पेशेंट्स का पुअर रहता है, तो उनको हाई प्रोटीन डाइट दिया जाता है। हमारे न्यूट्रिशनिस्ट उनसे बात करते हैं, उनको उनको क्या पसंद है उस हिसाब से उनसे उनका एक डाइट चार्ट बनाया जाता है और वो डाइट से हाई प्रोटीन डाइट दिया जाता है। तीसरी बात होती है कि ये दोनों चीज़ जब हो जाते हैं तो उसके बाद में हम आ, आगे की ट्रीटमेंट उसकी फॉलोअप करते हैं। फॉलोअप में बहुत बार हम उसकी सीटी स्कैन करते हैं, हम आ, उनको आ, पेट का अल्ट्रासाउंड करते हैं, कभी पेट स्कैन की ज़रूरत पड़ती है। ये रेगुलर फॉलोअप्स होते हैं, हर तीन महीने पहले साल में, हर छः महीने दूसरे साल से पाँच साल तक ये फॉलोअप्स किए जाते हैं। इन पाँच साल में अगर हमें कोई रिकरेंस नहीं दिखा तो हम बड़े खुश होते हैं, तो हमको लगता है कि बीमारी पे हमने काबू पा लिया है। तो oesophageal cancer is a aggressive disease, तो कई सारे पेशेंट्स होते हैं जो पूरी तरह से फैली हुई बीमारी लेके आते हैं। तो ऐसे पेशेंट्स में हम क्या कर सकते हैं, तो आजकल कीमोथेरेपी में काफ़ी सारे एडवांसेस आए हैं, इम्यूनोथेरेपी है, टारगेटेड कीमोथेरेपी है, तो पेशेंट के रिपोर्ट के अनुसार ये treatments उनको चालू की जाती हैं ताकि थोड़ा सा क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव हो। और इसोफेगस में जहाँ पे बीमारी है वहाँ पे स्टेंट डाली जाती है। आप जानते हैं कि कार्डियक में कैसे स्टेंट डालते हैं, वैसी ही स्टेंट इसोफेगस में डाली जाती है और उससे उनका खाना पीना थोड़ा सरल हो जाता है। ऑफ कोर्स वो एकदम नॉर्मल नहीं होता, लेकिन फिर भी उनकी दिक्कतें काफ़ी हद तक थोड़ी कम हो जाती हैं। तो दोस्तों ये रहा इसोफेगस के बारे में थोड़ा थोड़ी सी जानकारी। अगर आपको कुछ सवाल हो तो ज़रूर हमें लिखिएगा, we will answer back. Comment section में बोलिएगा कि आप और क्या जानना चाहते हैं Esophageal Cancer के बारे में। Thank you, नमस्कार, be stay healthy, stay fit.